ओम शांति। बाप दादा बोले, मीठे बच्चे, तुम ही बहुत काल से बिछड़े हुए हो। तुमने ही पूरे चौरासी जन्मों का पाठ बजाया। अब तुम्हें दुख के बंधन से सुख के संबंध में जाना है, तो अपार खुशी में रहो। प्रश्न, अपार खुशी किन बच्चों को सदा रह सकती है? उत्तर, जिन्हें निश्चय है कि बाबा हमें विश्व का मालिक बनाने आया है। हमारा सच्चा बाबा वही गीता का सच्चा सच्चा ज्ञान सुनाने आया है। हम आत्मा अब ईश्वर के गोद में बैठी है। हम आत्मा इस शरीर सहित बाप के की बनी है। बाबा हमें भक्ति का फल देने आया है। बाबा ने हमें त्रिकालदर्शी बनाया है। भगवान ने हमें माँ बनकर एडॉप्ट किया है। हम गॉडली स्टूडेंट हैं। जो इस स्मृति में निश्चय में रहते उन्हों को अपार खुशी रहती है। ओम शांति। बच्चों को निश्चय है कि हम आत्मा है, भगवान बाबा हमको पढ़ा रहा है, तो बच्चों को बहुत खुशी होनी चाहिए। सन्मुख आने से आत्मा समझती है कि बाबा आया हुआ है सबकी सदगति करने। सर्व की सदगति दाता, जीवन मुक्ति दाता वही है। बच्चे जानते हैं माया घड़ी घड़ी बुला देती है, परंतु यह तो समझते हैं ना, हम बाबा के सन्मुख बैठे हैं। निराकार बाबा इस रथ पर सवार है। जैसे मुसलमान लोग पटका घोड़े पर रखते हैं, कहेंगे इस घोड़े पर मेहमान की सवारी थी, निशानी रख देते। यहाँ तो है निराकार बाबा की प्रवेशता। बच्चों को बहुत खुशी होनी चाहिए। स्वर्ग का मालिक बनाने वाला बाबा व विश्व का मालिक बनाने वाला बाबा आ गया है। बाबा है गीता का सच्चा सच्चा भगवान। आत्मा की बुद्धि बाबा की तरफ चली जाती है। ये है आत्माओं का लव बाप के साथ। यह खुशी किनों को चढ़ती है जो बहुत काल से अलग हुए हैं। बाबा खुद भी कहते हैं, मैंने तुमको सुख के संबंध में भेजा था, अब दुख के संबंध में हो। तुम अभी समझते हो सब तो चौरासी जन्म नहीं लेते।
चौरासी लाख का चक्कर तो कोई बुद्धि में बैठ न सके। बाबा ने चौरासी का चक्कर बिल्कुल ठीक बताया है। बाबा के बच्चे चौरासी जन्म लेते रहते हैं। अभी तो तुम जानते हो हम आत्मा इन ऑर्गन्स द्वारा सुनती है, बाबा इस मुख द्वारा सुना रहे हैं। खुद कहते हैं मुझे इन ऑर्गन्स का आधार लेना पड़ता है, इनका नाम ब्रह्मा रखना पड़े। प्रजापिता ब्रह्मा तो मनुष्य चाहिए ना, सूक्ष्म वतन में थोड़ी कहेंगे प्रजापिता ब्रह्मा। स्थूल वतन में आकर कहते हैं मैं इस ब्रह्मा तन में प्रवेश कर तुमको एडॉप्ट करता हूँ। तुम जानते हो हम आत्माएं ईश्वर की गोद में जाती है, शरीर बिगड़ तो गोद हो न सके। आत्मा कहती है मैं शरीर द्वारा इनकी बनती हूँ। तुम्हारे तन में भी आत्मा प्रवेश हुई ना। यह बाबा भी कहते हैं मैं इनमें हूँ। कब बच्चा बन जाता हूँ, मम्मा भी बन जाता हूँ। जादूगर है ना। कहीं फिर सखेल पाल में जादूगरी समझते हैं। दुनिया में झूठी रिद्धि सिद्धि का काम बहुत चलता है। कृष्ण भी बन जाते हैं। जिनका भाव कृष्ण में होगा तो उनको झट कृष्ण दिखाई पड़ेगा। उनका नाम लेंगे तो फिर उनके फॉलोअर्स भी बन जाएंगे। यहाँ तो सारी ज्ञान की बात है। पहले ये पक्का निश्चय चाहिए कि मैं आत्मा हूँ, और बाबा तो कहते हैं मैं तुम्हारा बाप हूँ, तुम बच्चों को त्रिकालदर्शी बनाता हूँ। ऐसे नॉलेज कोई दे न सके। भक्ति मार्ग का जब अंत होता है तब बाप को आना पड़ता है। बल बहुतों को शिव के लिंग का अखंड ज्योति स्वरूप का साक्षात्कार होता है। जैसे जिसकी भावना होती है तो वह पूरी करता हूँ, परंतु मेरे से कोई मिलता ही नहीं, मेरे को तो पहचानते ही नहीं है। अभी तो तुम समझते हो बाबा भी बिंदी है, हम भी बिंदी है, हमारे ये आत्मा में यह नॉलेज है, तुम्हारी आत्मा में भी नॉलेज है। यह किसको मालूम नहीं है कि हमारी आत्मा परमधाम में रहने वाली है। जब तुम बाबा के सामने आकर बैठ जाते हो तो रोमांच खड़े हो जाते हैं। ओहो, शिव बाबा जो ज्ञान का सागर है, वो इसमें बैठ हमको पढ़ाते हैं। बाकी कृष्ण व गोपियों की तो बात ही नहीं है, न यहाँ न सत्य में होंगी। वहाँ तो हर एक प्रिंस अपने महलों में रहते हैं। इन सब बातों को वही समझेंगे जो आकर बाप से वर्षा लेंगे। तो यह खुशी भी अंदर रहनी चाहिए। कहते भी है तुम माता पिता हम बालक तेरे, परंतु इसका भी अर्थ नहीं समझते। पिता तो ठीक है, फिर माता किसको कहा जाता है? माता तो जरूर चाहिए ना। इस माता की कोई माता हो न सके। यह राज बड़ा समझने का है और बाप को याद करना है। बाप कहते हैं तुम्हारे में भी कोई अवगुण नहीं होना चाहिए। गाते भी है मुझ निर्गुण हारे में कोई गुण नहीं। अब बच्चों को गुणवान बनना है, कोई काम नहीं, कोई क्रोध नहीं, देह का अहंकार भी नहीं चाहिए। इस समय तुम यहाँ बैठे हो, जानते हो हम यहाँ हैं, फिर मुरझाए श्राद्ध क्यों आनी चाहिए? परंतु यह परिपक्व अवस्था अंत में ही होंगी। गाया भी जाता है, अतीन्द्रिय सुख पूछना हो तो गोप गोपियों से पूछो, यह अंत में होगा। ऐसे कोई नहीं कह सकते कि हम 75% अतीन्द्रिय सुख में रहते हैं। इस समय पापों का बोझा बहुत है। गुरु कृपा से व गंगा स्नान से पाप नहीं कर सकते हैं। बाप अंत में ही आकर नॉलेज देते हैं, दिखाते हैं कन्या द्वारा बाण मरवाए और मर गई, फिर मरने के समय गंगा जल पिलाया। तुम यहाँ जब बेहोश हो जाते हो तो तुमको बाबा की याद दिलाने जाते हैं।
माम एकम याद करो, यह बच्चों को आदत पड़ जानी चाहिए। ऐसे नहीं कोई याद कराए, शरीर छोड़ने के समय आप ही याद आवे। बिगर किसके मदद के बाप को याद करना है। वे लोग तो मंत्र देते हैं, वह तो कॉमन बात है। उस समय बहुत मारा मार याद होती है, तुम बिना बिना स्थान पर रहते हो। उस समय ऐसे नहीं कहेंगे शिव शिव कहो। उस समय पूरे याद चाहिए, लव चाहिए, बाप ही नंबरवार पद प्राप्त कर सकेंगे। तुम बच्चे जानते हो मैं तुम्हारा बाप हूँ। कल पहले भी तुम बच्चों को गुलगुल बनाया था। सतयुग में तो योग बल से फूल बच्चे पैदा होंगे। दुख देने वाली चीज कोई वहां होती नहीं। नामी है स्वर्ग, परंतु वहां कौन निवास करते हैं यह भारतवासी जानते ही नहीं। शास्त्रों में ऐसी बातें लिख दी है कि वहां भी हिरण्यकश्यप आदि थे। ये सब भक्ति की सामग्री है। भक्ति पहले सतो प्रधान होती है, पीछे धीरे धीरे तमो प्रधान होती जाती है। बाप कहते हैं मैं तुमको आसमान पर चढ़ाता हूँ, तुम धीरे धीरे नीचे आ जाते हो। कोई भी मनुष्य की महिमा है ही नहीं। सर्व का सदगति दाता एक ही बाप है। बाकी गुरु लोग अनेक प्रकार के तीर्थ यात्रा आदि करना सिखलाते हैं, फिर भी नीचे गिरते रहते हैं। भक्ति मार्ग में मीरा को बल साक्षात्कार कराया, परंतु वो कोई विश्व की मालिक थोड़ी बनी। तुमको तो बाबा कहते हैं जिन बनो, तुमको काम देता हूँ, सिर्फ अलफ बे को याद करते रहो। अगर थक जाएंगे, याद नहीं करेंगे तो माया कच्चा खा जाएगी। एक कहानी भी है, जिन खाया, बाबा भी कहते हैं तुम याद नहीं करेंगे तो माया कच्चा खा जाएंगी। बाबा हमको विश्व का मालिक बनाते हैं।
बाबा सामने बैठे हैं, तुम आत्माएँ सुनती हो। मीठे लाडले बच्चे, मैं तुमको मुक्ति धाम में ले चलने आया हूँ। बल वापस जाने की कोशिश बहुत करते हो, परंतु कोई जा नहीं सकते। कलयुग के बाद सतयुग, रात के बाद दिन आना ही है। तुम जानते हो सतयुग में हम ही होंगे। बाबा फिर से हमको राज भाग देते हैं। खुशी का पारा चढ़ेगा अंत में, जब फाइनल होंगे, विनाश हो जाएगा। तुम साखी होकर देखते रहेंगे। खूनी नायक खेल है ना, क्या गुनाह किया है जो मारने लिए बाम साथ बनाते हैं। मरेंगे तो सही, वह भी समझते हैं हमको कोई प्रेर रहे हैं। जो न चाहते हैं भी हम यह बाम साथ बनाते हैं। खर्चा तो बहुत होता है, ड्रामा में नोंद है, इनसे विनाश होना ही है। अनेक धर्म बीच एक धर्म राज कर न सके। अब अनेक धर्मों का विनाश हो, एक धर्म की स्थापना होनी है। हम बाबा की श्रीमत पर राज स्थापन कर रहे हैं। समझते हैं मरना और मारना, यहाँ तो वो बात नहीं। बहुत खुशी रहनी चाहिए कि बाबा आया है। प्राचीन भारत का राजयोग निराकार भगवान ने ही सिखाया है। नाम बदल कर कृष्ण रख दिया है। संन्यासी लोग समझते हैं हमारा ही प्राचीन योग है। तुमको कितना अच्छा रीत समझाते हैं। बच्चे मुझे पहचानते हो, मैं तुम्हारा बाप हूँ, मुझे ही पतित पावन ज्ञान का सागर कहते हो। कृष्ण तो पतित दुनिया में आ न सके, कृष्ण को फिर द्वापर में ठोक दिया है। कितनी गलत फहमी है, तमो प्रधान बन गए हैं। मैं आता ही तब हूँ जब सबको मुक्ति धाम में ले जाता हूँ। तुम जानते हो हम पढ़ रहे हैं, हम गॉडली स्टूडेंट हैं। यह स्मरण करते रहो तो रोमांच खड़े हो जाएँगे।
बाबा तुम बच्चों को ज्ञान का गर्भ धारण करा रहे हैं, फिर तुम यह भूल क्यों जाते हो? बच्चा पैदा हुआ और बाबा कहने लग पड़ा, समझ जाते हम वारिस हैं, तो निरंतर दादे को याद किया। बाबा मत देते हैं, बच्चे काम शत्रु है, इसने तुमको आदि मध्य अंत बहुत दुख दिया है। ये है मृत्यु लोक, वैशाल्य, राम शिवालय बनाते हैं, जिसमें देवी देवता धर्म का राज्य होता है। परंतु उन्होंने कैसे राज लिया, कब लिया, यह तुम अब जान गए हो। वह समझते गॉड गॉडेस कभी पुनर्जन्म नहीं लेते। किस एक बड़े को तीर लग जाए तो आवाज फैल जाएगा, गरीब की तो कोई बात नहीं सुनते। तुम्हारे में भी नंबरवार धारणा वाले हैं। स्कूल एक ही है, टीचर एक ही है, बाकी पढ़ने वाले सब नंबरवार है। समझा? अच्छा, मीठे मीठे सिकीलधे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। धारणा के लिए मुख्य सार, माया के वार से बचने के लिए जिन बनकर अल्फ और बे को याद करते रहना है। सिर पर जो पापों का बोझा है उस योग बल से तारना है। अतीन्द्रिय सुख में रहना है। मुख से सिर्फ शिव शिव नहीं करना है, बाप से सच्चा लव रखना है। कांटों से फूल बनाने की यह सीजन है, इसलिए इस सेवा में तत्पर रहना है। वरदान, निश्चिंत स्थिति द्वारा यथार्थ जजमेंट देने वाले निश्चय बुद्धि विजयी रतन भव। सदा विजयी बनने का सहज साधन है एक बल एक भरोसा। एक में भरोसा है तो बल मिलता है। निश्चय सदा निश्चिंत बनाता है।
और जिसकी स्थिति निश्चिंत है, वह हर कार्य में सफल होता है, क्योंकि निश्चिंत रहने से बुद्धि जजमेंट यथार्थ करती है। तो यथार्थ निर्णय का आधार है निश्चय बुद्धि, निश्चिंत सोचने की भी आवश्यकता नहीं, क्योंकि फॉलो फादर करना है, कदम पर कदम रखना है। जो श्रीमत मिलती है उसी प्रमाण चलना है। सिर्फ श्रीमत के कदम पर कदम रखते चलो तो विजयी रतन बन जाएंगे। स्लोगन, मन में सर्व के प्रति कल्याण की भावना रखना ही विश्व कल्याणकारी बनना है। मातेश्वरी जी के अनमोल महावाक्य। इस संगम समय पर ईश्वरीय नॉलेज जो हमें मिल रही है, क्या यही नॉलेज फिर से सत्युग में मिलेंगी? अब इस पर समझाया जाता है कि सत्युग में तो हम स्वयं ज्ञान स्वरूप है, देवताएं प्रारब्ध भोग रहे हैं, वहाँ ज्ञान की लेन देन नहीं चलती। ज्ञान की जरूरत है अज्ञानियों को, परंतु वहाँ तो सब ज्ञान स्वरूप है, वहाँ कोई अज्ञानी रहता ही नहीं जो ज्ञान देने की जरूरत रहे। अब तो इसी समय अपने सारी विराट ड्रामा के आदि मध्यांत को जानते हैं। आदि में हम कौन थे, कहाँ से आए और मध्य में कर्म बंधन में फंसे, फिर कैसे गिरे, अंत में हमको कर्म बंधन से अतीत होकर कर्मातीत देवता बनना है। अभी जो पुरुषार्थ चल रहा है, इससे हम भविष्य प्रारब्ध सतयुगी देवताएं बनते हैं। अगर वहां हमको यह मालूम होता तो हम देवताएं गिरेंगे, तो यह ख्याल आने से खुशी गायब हो जाती। वहां गिरने की नॉलेज नहीं है, यह ख्याल वहां नहीं रहता। हमको इस नॉलेज द्वारा अब मालूम पड़ा कि हमको चढ़ना है और सुख की जीवन बितानी है। आधा कल्प अपनी प्रारब्ध भोग, फिर अपने आप को विस्मृत कर माया के वश होकर गिर जाते हैं।
यह चढ़ना और गिरना अनादि बना बनाया खेल है। यह सारी नॉलेज अब बुद्धि में है, बाकी सत्युग में नहीं रहती। अच्छा, ओम शांति।